तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप यूज़ करते हैं Windows 10, उसमें आपको डिसेबल करना है antivirus, तो आप उसे कैसे डिसेबल करेंगे सिर्फ एक मिनट में। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहे, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप डिसेबल कर सकते हैं बहुत ही आसानी से Windows 10 के antivirus को। तो चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कैसे आपको डिसेबल करना है antivirus. तब तक के लिए आपको बता दूँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो छोटी और बड़ी ऐसी ट्रिक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लास्ट में एक लाइक they देना। Thanks for watching my videos, have a nice life. मिलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर।
तो antivirus को डिसेबल करने के लिए आपको सबसे पहले नीचे सर्च बार में लिखना होगा। यहाँ पे देखिए विंडोज़ के ऑप्शन के राइट साइड में लिखा हुआ है search bar, type here to search. तो इस पर आपको सिंपली टाइप करना है प्रोटेक्शन। प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन जैसे हम टाइप करते हैं तो उस पर हमें दिख जाता है वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन। आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है, या फिर आप सेटिंग में जाके virus and threat protection search कर सकते हैं। मैंने आपको शॉर्टकट बता दिया कि आप यहाँ पे सर्च के बटन में प्रोटेक्शन लिख के वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन पे क्लिक करके आप सीधे सेटिंग में आ सकते हैं। तो आपको टर्न ऑफ करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है manage setting, virus and threat protection setting के अंडर नीचे लिखा हुआ है मैनेज सेटिंग। मैनेज सेटिंग भी आपको क्लिक करना है। यहाँ पे लिखा हुआ है रियल टाइम प्रोटेक्शन। अगर आप इसे यहाँ पे अभी तो ऑन है, इसे हम ऑफ़ कर देते हैं। ऑफ़ करने पे आपको यहाँ पे यस पे क्लिक करना होगा। अभी देखिए real time protection is off, leaving your device unreliable. तो आपको क्या करना है, यहाँ से आप इसे बंद कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे नोटिफिकेशन भी आ गया कि आपका प्रोटेक्ट वायरस, वायरस जो antivirus है वो डिसेबल हो चुका है। और अभी से यहाँ से हम ऑन कर, कर लेते हैं। ऑन ऑफ के बटन पे क्लिक किया तो यहाँ पे ऑन हो गया है। तो इस तरह से आप antivirus को डिसेबल कर सकते हैं। जब आपको आवश्यकता हो antivirus डिसेबल करने की तो यहाँ से आप antivirus डिसेबल कर सकते हैं। ये देखिए रहा पूरा सेक्शन, यहाँ से और भी सेटिंग्स हैं आप देख सकते हैं। वायरस एंड थ्रेट प्रोटेक्शन के अंडर जाना है और मैनेज सेटिंग में जाना है। मैनेज सेटिंग में जाने के बाद इसे आप आसानी से close कर सकते हैं और ओपन कर सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो समझ में नहीं आया तो प्लीज़ कमेंट करके बताएं आपको क्या समझ में नहीं आया है। अगर कोई सुझाव है तो ज़रूर कमेंट करें। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो एक लाइक ज़रूर दे दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही ट्रिक वाले वीडियो जाने के लिए। Thank for watching videos, have a nice life, good bye. मिलते हैं आने वाले एक इंटरेस्टिंग वीडियो में।